तो गाइस कैसे नमस्कार, मैं आर के मिश्रा engineers adda पे स्वागत करता हूं। दोस्तों एक bureau of Indian standard की तरफ से बहुत अच्छी नोटिफिकेशंस आप लोगों के लिए आया हुआ है, उसी पे चर्चा कर लेते हैं सभी लोगों के साथ। तो आप लोगों को एक बार वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करना चाहिए, लाइक भी करना चाहिए। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले तो total number of vacancy around दो सौ सतहत्तर के आसपास है और इसमें अपने डिप्लोमा के लिए भी वैकेंसी है, बीटेक के लिए भी वैकेंसी है। मल्टी डायमेंशनल वैकेंसीज को मैं इसको बोलूंगा और हर एक वर्ग का बच्चा इसको देख सकता है इस वैकेंसी को। और वीडियो को शुरू करने के पहले मैं आपको बता दूं, ये फुल टाइम जॉब है, फ्रेशर्स के लिए है और एक्सपीरियंस वालों के लिए भी है और सभी स्टेट के लोग इसमें एलिजिबल हैं। और b i s में जॉब करना एक बहुत बड़े सम्मान की बात होती है दोस्तों। तो ये देखिए कुछ बड़े लेवल की पोस्ट है, ग्रुप ए की पोस्ट। मुझे लगता है कि यहाँ पे फ्रेशर्स और बीटेक डिप्लोमा के लोग एलिजिबल नहीं होंगे, फिर भी एक बार देख लेंगे कि यहाँ पे ये सारे पोस्ट एक एक है। यहाँ पे हमारे ग्रुप बी की जो पोस्ट है हम उस पर ज्यादातर से चर्चा करेंगे। तो देखिए यहाँ पे जितने भी ग्रुप बी की पोस्ट है उस पर अगर हम चर्चा करें तो ग्रुप बी में देखिए पर्सनल असिस्टेंट की वैकेंसी आपकी है, लेवल सिक्स की जॉब है, पैंतीस हजार चार सौ से लेकर एक लाख बारह हजार चार सौ, मैक्सिमम एज तीस साल है, अट्ठाईस, सैंतालीस और दो वैकेंसी। असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर्स की, असिस्टेंट कंप्यूटर एडेड डिजाइन की, इसमें बैचलर डिग्री डिग्री वाले एलिजिबल हैं। फिर स्टेनोग्राफर की वैकेंसी है, सीनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट की वैकेंसी है। इन सारे डिपार्टमेंट्स की सबसे बड़ी बात एक बार यहां पे देख लीजिएगा, वैकेंसीज की संख्या अच्छी खासी है और अपर Age Limit सत्ताईस साल है। आइए हम इन और इसमें एक देखिए बहुत इंपॉर्टेंट वैकेंसी है बच्चे, हमारा टेक्निकल असिस्टेंट की, जिसमें आपको सैंतालीस वैकेंसी है मैकेनिकल, केमिकल और माइक्रोबायोलॉजी में। और ये भी मैं आपको बताऊं एक अच्छा ऑप्शन है, स्पेशली ये ग्यारह नंबर का है जो डिप्लोमा के लिए, मैकेनिकल से डिप्लोमा आपका होना चाहिए। फिर इसके बाद आईटीआई वालों के लिए भी है, कारपेंटर, वेल्डर और प्लम्बर के लिए। एक बार काउंट कर लीजिएगा नंबर ऑफ वैकेंसी। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं इंपॉर्टेंट डेट और एप्लीकेशन फॉर्म का, तो मेरे को लगा कि ये भी आप लोगों से शेयर कर देना चाहिए। तो फटाफट मैं आपको बताऊं, उन्नीस अप्रैल से आपका फॉर्म ऑनगोइंग है और दस दिन आप लोगों को उन्नीस अप्रैल से लेकर नौ मई तक जाएगा। और यहाँ पे जून में आप लोगों उसके बीच में कहा गया है कि नोटिफिकेशंस में दिया हुआ है, मैं आपको बता रहा हूं। और बाकी मैं आपको एक चीज और भी बता दूं, छोटा सा अपडेट मैं पहले दूंगा कि टेक्निकल असिस्टेंट वाली जो है उसमें क्वालिफिकेशंस मैकेनिकल इंजीनियरिंग से आपका डिप्लोमा होना चाहिए मिनिमम सिक्सटी परसेंट के साथ। और अपर Age Limit जो आपको मैं बता दूं, यहाँ पे टेक्निकल असिस्टेंट वाले के लिए मैं आपको बता दूं सत्ताईस साल आपका अपर Age Limit है, तो ये भी ध्यान दीजिएगा, मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है। हाँ ठीक है, तीस है, तीस है अपर टेक्निकल असिस्टेंट में तीस साल है। और सबसे बड़ी बात कि कोई एक्सपीरियंस की जरूरत नहीं है। बाकी और भी पोस्ट का मैं आप लोगों से डिटेल चर्चा कर रहा हूं, तो गाइस वीडियो में बने रहिए शुरू से लेकर अंत तक, मैं आपको सारी बातें वन बाय वन डिस्कस करूंगा यहाँ पे। फिर यहाँ पे देखिए हमारा यहाँ पे डायरेक्टर लेवल पर बात नहीं करूंगा, मैं ऑफिसर्स लेवल की बात करूंगा। असिस्टेंट कंप्यूटर एडेड डिजाइन के लिए bachelor degree in science with five year experience, अब बैचलर डिग्री इन साइंस होना चाहिए, मैं बीएससी वगैरह होना चाहिए। तो ये डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग, अगर यहाँ पे भी बात करोगे तो diploma in civil mechanical electrical with five year experience अगर आपका है इन द ऑटोकैड, तो यहाँ पे एप्लीकेबल है। तो ये देखिएगा जो आपकी वैकेंसी है यहाँ पे असिस्टेंट कंप्यूटर में आपका डिप्लोमा के लोग एलिजिबल है, लेकिन फाइव ईयर का एक्सपीरियंस आपको है। तो स्टेनोग्राफर की अगर हम वैकेंसीज पे प्रकाश डालें तो यहां पे देखिएगा bachelor degree from recognised university, फिर ये देखिए बैचलर में बीटेक भी आ जाएगा आपका। फिर उसके बाद यहां पे सेकंड पॉइंट है कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट भी आपको क्वालिफाइड करना पड़ेगा। फिर यहां पे एक है सीनियर सेक्रेटरिएट असिस्टेंट की vacancy, bachelor degree from the recognised university and qualifying skill test in the computer proficiency test of word processing test 2000। देखिए b i s में तो होता है भाई, ये अच्छी जॉब है तो थोड़ा सा इसमें होगा। जो जो लोग बीटेक किए हुए हैं, थोड़ा सा अगर आप नेक टू नेक किसी भी ब्रांच से आपने बीटेक किया, आपकी किस्मत इसमें चमक सकती है, बशर्ते इन सारे पॉइंट्स में आप लोगों का महारत हासिल होना चाहिए। फिर इसके बाद देखिए यहाँ पे जो हमारे काम की वैकेंसी है बच्चे, टेक्निकल असिस्टेंट की, मैकेनिकल आपको होना चाहिए, जो मैंने आप लोगों का ऑलरेडी बताया, तो ये आप देख लीजिएगा। एक एक जॉब पे हमारी चर्चाएं रहती है बच्चे। एक सीनियर टेक्नीशियन की वैकेंसी है बच्चे, मैट्रिक्स और its equivalent, industrial training from इतना दुनिया, और ये हमारा आईटीआई वगैरह का सर्टिफिकेट होना चाहिए। अब ये देखिए फर्दर हम एग्जाम टेस्ट का मॉड्यूल क्या होगा, Exam Pattern का मॉड्यूल क्या होगा, ऑनलाइन एग्जामिनेशन होगा, टेक और नॉन टेक पूछे जाएंगे, वो सारी चीजें हम आप लोगों को हर एक पोस्ट का एग्जाम यहाँ पे एग्जाम का स्टैंडर्ड दिया हुआ है। ऑल ओवर इंडिया में इसका एग्जामिनेशन सेंटर होता है और हर पोस्ट का वो मतलब एक सेपरेट वीडियो पे हम बना करके आप लोगों से चर्चा कर देंगे, उसमें एक बहुत बड़ा मतलब कि है नहीं। तो यहाँ पे देखा जाए तो डिप्लोमा में बेसिकली मैकेनिकल का अच्छा खासा स्कोप है। बाकी बीटेक अगर आपने कर रखा है और, और आप फ्रेशर्स हैं, b i s में जाना चाहते हैं तो आपके पास बहुत सारे डिपार्टमेंट्स हैं जहां पे आप लोगों को अप्लाई कर सकते हैं, उसमें कोई दो राय नहीं है दोस्तों। तो गाइज ये, ये थी हमारी कंप्लीट नोटिफिकेशंस की जानकारी। और बाकी ये देखिएगा ये सारी चीजें हैं, कहां से अप्लाई करना चाहिए कहां से नहीं। उन्नीस अप्रैल से देखिएगा फॉर्म आपका ऑनगोइंग हो जाएगा और नौ मई तक जाएगा, ये भी ध्यान दीजिएगा। और यहाँ पे b i s की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाकर के ये देखिए b i s की ऑफिशियल वेबसाइट है, जहां पे जाकर के आप फॉर्म को क्या कर सकते हैं बच्चे, अप्लाई कर सकते हैं, राइट। तो I think ये सारी चीजें आप लोगों को क्लियर होगा। और भी कोई डाउट है, मोड ऑफ पेमेंट जो ऑनलाइन होगा, ये सारी चीजें तो बस एक जनरल चीज हो गया यार। बाकी ये बहुत बड़ा नोटिफिकेशन है और भी सारी चीजें हम डिकोड करके आपको फर्दर बताएंगे, लेकिन मुझे लगा ये इंफॉर्मेशन इतना सफिशियंट है आप लोगों के लिए। और डिप्लोमा अगर मैं आपको बोलूं ओवरऑल अगर मैं आपको बोलूं बच्चे की, अगर आप लोगों को ओवरऑल बोलूं कि ये देखिए आपको मैंने बोला ना एक शॉर्ट इंफॉर्मेशन, क्रिप्स इंफॉर्मेशन जिसको बोलते हैं बच्चे, ये देखिए आपको b i s का मैंने क्रिप्स इंफॉर्मेशन आप लोगों के लिए लाया है। ये देखिए अपना टेक्निकल असिस्टेंट वाला है और ये आपका इसकी क्वालिफिकेशंस है, वैकेंसीज के बाइफर्केशंस है, ये बाकी वैकेंसीज हैं और ये एलिजिबिलिटी है और ये ऑनलाइन एग्जामिनेशंस का मुख्य पॉइंट है। बस इससे ज्यादा आप लोगों को क्या चाहिए, है ना। तो thank you guys, thank you being the part of this session. Session अच्छा लगा तो लाइक शेयर करते रहिए। This is the great chance guys आप सभी इंजीनियर्स कम्युनिटी के लिए इस फॉर्म को भरिए और आपको प्रिपरेशंस में कोई भी हेल्प चाहिए, I will be help you, I will be assist you. Thank you.